जीब, जीब के लिए कहा जाता है कि अगर जीब का आपने सही तरीके से इस्तेमाल नहीं किया तो बंती बात बिगड़ जाती है ये जीब एक ऐसी चीज है जो कई युद्ध करवा देती है और चाहे तो बड़े-बड़े युद्धों को खत्म कर सकती है लेकिन इसी जीब को अगर आप आम जिन्दिगी में सही तरीके से इस्तेमाल ना करें तो बोलने की गड़वर यानि कि हमारे उच्चारण की गड़वर होती है जीब के लिए कई शकायते मेरे पास आई लोगों का कहना है कि उनकी जीब मोटी है उनकी जीब मुड़ नहीं पाती उनकी जीब छोटी है उनकी जीब नीचे से जुड़ी हुई है बोलने का जो profession है यानि कि हम anchor की बात करें RG की बात करें या फिर वक्ताओं की बात करें debate करने वाले लोगों की बात करें या फिर meetings को attend करने वाले seminars को attend करने वाले लोगों की बात करें motivational speakers की बात करें इन लोगों की भी एक बड़ी समस्या है इनका कहना है कि इनकी जीब को जिस तरीके से वो मोल्ड करना चाहते हैं उस तरीके से वो मोल्ड नहीं हो पाती है यानि कि उस जीब का सही इस्तिमाल करते हुए अपनी बोलनी की जो ख्रमता है उसको बढ़ा नहीं पाते हैं आम बोल चाल में जैसे मैंने आपको बताया कि आम जिन्दगी में होता यह है कि लोगों को यह लगता है कि उनकी जीब सही नहीं है इसका सबसे बड़ा कारण जो मुझे लगता है वो यह कि आपने अपनी जीब को सही तरीके से टोन नहीं किया है अपनी टंग को टोन करना बहुत ज़रूरी है और इसके लिए टंग की एकसरसाइज आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कुछ एकसरसाइज जो आपकी जीब की खशमता है उसकी बोलने की उसके खिचने की उसके मुडने की उस इलेस्टिसिटी को बढ़ाती है पहले भी कई वीडियो बनाए है उनसे थोड़ा सा अलग ये वीडियो है इन एकसरसाइज को भी आप करेंगे तो मुझे लगता है कि जो बोलने को लेकर आपको बार बार जीब को लेकर जो अपनी शिकायते रहती हैं जो मेरे पास बहुत सारे सवाल आए हैं वो सारे सवाल उनके जवाब आपको इस वीडियो में मिलेंगे तो चलिए शुरुआत करते हैं जीब की इन ही एकसरसाइज से और टोन करते हैं हमार की टंग को मैं आज जो आपको पॉजिशन में ऊसी तरह से आपको पांच बार उसके repetitions करने के पहली exercise में आपको जीब को ज्यादा से ज्यादा बाहर निकालना है ज्यादा से ज्यादा बाहर निकालने का मतलब आप उसको सीधा जितना होसा कि उतना बाहर निकालिए और फिर जैसा मैंने आपको बताया 10 second तक आपको उसी position में उसको hold रखना है हो सकता है शुरुआत में थोड़ी तक्तिप हो लेकिन धीरे धीर आपकी ये practice बढ़ेगी करना ये है आपको जीब को पूरा बाहर निकालना है इस तरह से जितना ज्यादा आप निकाल सकें उसको बाहर शुरुआत में हो सकता है थोड़ा कमने के लिए ये एक बार हुआ इस तरह से आपको दस बार करना है ये तो हुई हमारी पहली exercise दूसरी exercise में आपको इसका बिल्कुल opposite करना है यानि कि जीब का जो पिछला हिस्सा है उसको पीछे की तरफ समेटना है और पूरी जीब को जितना पीछे हो जासा है मतलब आप ये समझे कि गले की अंदर की तरफ आप जितना पीछे ले जा सकें उतना आपको पीछे ले जाने की कोशिश करनी है इसमें आपको पूरा बाहर निकाला था और इसमें पूरा अंदर समेटने की कोशिश करनी है वहाँ भी आपको 10 सेकंड के लिए hold रखना है और फिर 5 बार इस exercise को करना है देखे, मैं आपको मुह खोल के एक बार बता देता हूँ इस तरह से आपको अंदर रखना है लेकिन मुह बंदर रखे शुरुआत करते हैं फिर रिलेक्स करना है एक और दूसरा जो cycle आपको लेना है मैं आपको बताए कि 5 राउंड लेने हैं हर राउंड के बीच में आप 5 सेकंड का एक गैप रख सकते हैं ताकि आप थोड़ा सा रिलेक्स हो जाएं ये रही दूसरी exercise तीसरी exercise में आपको अपनी जीब की शेप बदलनी है कुछ लोग अपनी जीब को इस तरह से रोल कर लेते हैं वो अगर आप कर पाते हैं तो वो बहुत अच्छी exercise है लेकिन अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो आपको परिशान होनी की ज़रूरत नहीं है आपको जीब को मुह से बहार निकालना है यानि कि आप जीब को मोटा करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन होटों से उसे थोड़ा सा प्रेशर लगा कर रोकने की कोशिश करें जीब की जो मसल्स हैं उनको तो आप फैलाने की कोशिश करें ताकि आपकी जीब को मोटा कर सकें लेकिन आपको होटों से उसे रोकना है अगर होटों से नहीं रोक पा रहे हैं तो हलका सा दांतों का सहारा ले लें लेकिन दांतों से ज्यादा जोर नहीं लगाना है वरना जीब को नुकसान पहुंच सकता है तो आपको करना क्या है? पांस सेकेंड के लिए पहरी जीब को फ्लैट करना है और फिर उसके बाद खोल रखते हुए पांस सेकेंड का और फिर उसके बाद जीब को मोटाई में गोलाई में रूल करना है और फिर उसके बाद पांस सेकेंड उसको खोल रखें यह आपका एक सायकल हुआ कैसे एक बार म यह एक साइकल हुआ, इस तरह से आपको द्रस करने हैं, देखिए वापस एक बार आपको बताता हूँ, पहले आपको करना है, पूरी चप्टी, फिर उसको बाद आपको थोड़ा सा उसको यू मोटा करना है, तो आपने देखी यह दो पोजिशन है, इस तरह से आपको यह पाच राउंड करने हैं, चौथी एक्सेसाइज थोड़ा सा इंट्रेस्टिंग हो सकती है, बज़ा यह है कि आपको मुह में पैन दबा कर, जीब के उपर आपको पैन को रखना है, मैंने पहले एक बार इस एक्सेसाइज को बताया था, लोगों के कई सवाल आये थे कि पैन की पोजिशन क्या रखनी है, लेकिन आपको पैन की जो पोजिशन है, ऊपर रखनी है, जीब के नीचे नहीं रखना, अब आपको एक किताब पढ़नी है, या फिर अख़बार पढ़ें, या फिर आप कुछ भी बोलें, कुछ पढ़ेंगे तो मेरे ख्याल से ज्यादा सही रहेगा, उससे आप होगा ये कि हमने पैन लगा कर एक रेजिस्टेंस पैदा किया, एक अब रोध पैदा किया, लेकिन जीब, चूंकि उसको बोलने के लिए उस पोजिशन पर जाना है, तो उन मसल्स को जोड़ लगाती है, जो मसल्स उस वक्त बोलने के लिए जरूरी होत अब जैसा मैंने आपको बताया कि आपको इस तरह से एक पैन लेना है, और उस पैन को आप इस तरह से जीब के ओपर होड़ रखें, और इस तरह से आपको बोलने के कोशिश करनी है, हो सकता है कि आपको थोड़ा सा शुरू में दिक्कत आए, लेकिन ये प्रेक्टिस ही आपको लगेगा कि आपका उचारण सही नहीं हो रहा है, जाहिर सी बात है, जब हमने जीब को होड़ कर दिया है, रोक दिया है, तो वो सही तरीके से उचारण नहीं कर पाएगी, लेकिन आपको पूरी कोशिश करनी है, गलत उचारण होगा, लेकिन कोशिश करनी है, कैसे? अगर आपको लग रहा है कि पैना आपका निकल रहा है तो आप एक हाथ से खूड भी कर सकते हैं लेकिन मुझे एक कोशिश करने हैं कि मैं एक हिजाब को शाही साइब के फिपाउशा कूँ मुझे लगता है कि आप इस exercise को जितना अच्छे तरीके से करेंगे उतना ज्यादा अच्छे तरीके से आपकी muscle tone होगी जिस तरह से हम exercise करते हैं muscles को bodybuilding जब करने वाले लोग होते हैं जिम जाते हैं तो weight उठाकर वो resistance पैदा करते हैं जितना ज्यादा weight उतना ज्यादा resistance वो ही resistance हमने pen लगा कर यहाँ पर की है तो आप एक paragraph पढ़े हैं उसको ज्यादा से ज्यादा अच्छे तरीके से बटने की कोशिश करें यह बहुत अच्छी exercise रहेगी और अब करते हैं पांच वी और आखरी exercise इस exercise में आपको करना यह है कि अपनी जीब का जो अगला हिस्सा है यानि कि जीब का ये वाला हिस्सा इसको आपको टच करना है तीन जगहा पर टच करना है और एक rhythm में एक tempo होता है ताल होती है उस तरह से टच करना है ये तीन हिस्से कौन से हैं वो मैं आपको बताता हूँ एक तो है मूर्धन्य वाला हिस्सा ये उपर के दांतों के जस्ट पीछे वाला जो हिस्सा है जहां से हमारे तालू का अगला हिस्सा शुरू होता है ये इसे हम मूर्धन्य बोलते हैं इसने थोड़ा सा पीछे आप जाएंगे, जो बीच वाला हिस्सा है, जो थोड़ा सा hard होता है, उसको हम बोलते हैं hard palette. और फिर बिल्कुल पीछे वाला हिस्सा, वो हुआ soft palette. ठीक है? मूरधन्य, hard palette, soft palette. मालीजिये ये हमारा उपर का तालू है, यहां हमारे दांथ हैं उपर तो यह मूर धन्य हो गया, यह hard palette और यह soft palette, jeep से आपको soft palette में कोशिश करें, कि जितना पीछे आप टच करने की कोशिश कर सकें, कोशिश करें, आपको करना यह है, एक rhythm में touch करना है, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, इस तरह से आपको touch करना है, मुह बंद के आपको exercise करने हैं, इस तरह स आपको समझाने की कोशिश करना हूँ, ताकि आप अच्छे तरीके से इसको समझ सकें, और एक rhythm में कर सकें, और धीरे-धीरे आपको इस rhythm को बढ़ाना है, दस बार करना है, यह एक round हुआ, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, देखेगा नहीं आपको लेकिन मैं आपको बताता हूँ, मुह खोल के, आपको मुह बंद करके करनी है, इस तरह से आपको करनी है, जीब के अगले इस्ते से और 10 बार करनी है, चलिए शुगात करते हैं, 10 बार हुआ, ऐसे आपको 5 राउंड करने हैं, ठीक है, तो ये वो exercise हैं, जिनसे आप अपनी muscle की जो elasticity है, जिनको शिकायत हैं, जैसे मैंने आपको बताया कि बार-बार मुझे सवाल करते हैं कि मेरी जीब मोटी है, जुड़ी हुई है, जादा खिचती नहीं है, भारी है, सख exercise है, तो ये वीडियो आपको कैसा लगा, मुझे जरूर बताएं, पसंद आया है, तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करने के बाद, उसके आगी जो बैल आइकन है, उसे जरूर हिट कर दें, ताकि जभी मैं next video बनाओ, तो आप तक अपने आ नेक्स्ट किस टॉपिक पर वीडियो बनाओ, उसके बारे में मुझसे कुछ सवाल करना चाहते हैं, कुछ मुझसे कहना चाहते हैं, तो नीचे comment box में लिख सकते हैं, आप मेरे सारे social platform से भी जोड़ सकते हैं, सभी के handle इस वक्त आपको स्क्रीन पर भी नजर आ रहे हैं, और झाल